तो आपको अगर वैसी टाइप की फ़िल्में देखनी पसंद है ना तो आप इस फ़िल्म को देखो। Hey guys welcome back to my channel. So finally मैंने देख ली है lift, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार में रिलीज़ हो चुकी है। कल से ये एक tamil film है और ये एक हॉरर फिल्म है। तो ये फिल्म आपको कितना डराएगी एंड क्या खास बात है इसमें, सब कुछ मैं बताऊंगी इस रिव्यू में। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। पसंद आ जाए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा। मेरे चैनल में न्यू है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन को ज़रूर हिट कीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए सबसे पहले जब भी मैं अपलोड करूँ न्यू वीडियो। तो जल्दी से शुरू करते हैं रिव्यू। पहले डिस्कस करते हैं स्टोरी। तो स्टोरी है यहाँ पे एक ऑफिस की एंड ऑफिस के lift की, जहाँ पे जो एक एम्प्लॉय है वो लेट नाइट काम करता है because of his line up, you know, उसे नेक्स्ट डे ही उसे सबमिट करना है बहुत सारे। ये सॉफ्टवेयर कंपनी में काम करता है और ये स्टोरी जो है बेस्ड है चेन्नई में। एंड यहाँ पे जो है वो जब भी लेट नाइट काम करके घर वापस जाने वाला होता है, उसके साथ ऐसे सुपर नेचुरल एक्टिविटीज़ होती हैं, वो एक्सपीरियंस करता है। एंड वो lift के थ्रू से जाता है, लेकिन उसके lift में मतलब एक्चुअल में वो हॉन्टेड है या उस वो सिर्फ हेलुसिनेट कर रहा है, वो उसके मन का भ्रम है। यही है रेस्ट ऑफ द स्टोरी इस फिल्म की। तो अब बात करते हैं हम यहाँ स्क्रीन प्ले की। तो देखिए गाइज, यहाँ पे जो स्क्रीन प्ले, जो स्टोरी है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग लग रही है कि भाई lift में कोई एक भूत आ गया, नहीं तो ऑफिस में एक भूत का वास है एंड रात के मतलब रात में जाने ही वाला होता है, उसके साथ कुछ अनहोनी होती है। तो ये स्टोरी सुनने में बड़ा भूतिया लग रहा है, लेकिन जब आप देखना शुरू करोगे स्टार्टिंग जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, मतलब 10-15 मिनट बहुत अच्छा है क्योंकि उसके जो डायलॉग्स है बहुत ही अच्छे हैं एंड यहाँ पे कॉमेडी लगता है आपको, तो लगता है अच्छा कब आएगा भाई भूतिया वाला। मैं तो इंतज़ार करती कब आएगा, क्योंकि कल मैं बारह बजे या बारह बजे देख रही थी ये फिल्म को एंड मुझे लग रहा था भाई ज़्यादा डरावना हुआ तो मैं तो बंद कर दूंगी, क्योंकि मुझे डर भी लगता है रात में बाथरूम जाओ कहीं पे भी, मतलब ऑब्वियसली डर लगेगा ही ना। तो उसके बाद जैसे ही मैंने देखना शुरू किया तब मुझे पता चला कि इसमें हॉरर है ही नहीं, ये एक नॉर्मल फिल्म है जो कि हॉरर से कॉमेडी हो गई है। इसका जॉनर एक्चुअल में कॉमेडी रखना चाहिए था, कॉमेडी ड्रामा नहीं तो कॉमेडी ऑफिस ड्रामा ऐसा रखना चाहिए था, क्योंकि यहाँ हॉरर एलिमेंट कुछ भी नहीं है गाइज। यहाँ पे कत्ल होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन आपको उसमें कोई भी मज़ा नहीं आता। आपको लगता है अच्छा कब आएगा भूत, आ जा प्लीज़ थोड़ा सा दर्शन दिखा जा। मैं तो वही बोली कि भाई आ जाओ प्लीज़ थोड़ा सा दर्शन दिखा दो, बोल दो भाई हॉरर है या नहीं है। और एक बात है गाइस, जैसे ही ये हॉरर एलिमेंट थोड़ा थोड़ा अगर आपको हॉरर एलिमेंट अगर दिखने को मिलेगा भी, मतलब मिलता है थोड़ा थोड़ा, जब तक आएगा ना तब तक स्क्रीन प्ले बहुत ज़्यादा डल हो जाती है कि आप सो जाओगे। मैं वही हुआ, कल मैं पूरा फिल्म बैठ के देख रही थी, लेकिन इतना ज़्यादा बोरिंग लगा ना कि आपको लगेगा भाई उठ जाते हैं, नहीं तो कोई और काम कर करके देख लेते हैं, मतलब मल्टीटास्किंग।
करके भी देख सकते हो, ऐसा आपको फील होगा। तो मैं मोबाइल स्क्रॉल करने लगी, उसके बाद मैंने कहा नहीं मुझे ध्यान से देखना है, रिव्यू करना है। उसके बाद देख के मतलब उसके बाद पंद्रह बीस मिनट ही देखी हूँ, मुझे सच में नींद आ गया और मैं आधे घंटे सो गई। उसके बाद फिल्म कहाँ से कहाँ चला गया। तो वही बात है कि यहाँ पे जैसे स्टार्टिंग होता है, अगर वो पेस मेंटेन रहता ना तो अच्छा होता, ये मेंटेन नहीं होता, पूरा डिप हो जाता है एंड हॉरर एलिमेंट है नहीं, तो जो हॉरर जॉनर देखना चाहते हैं उनके साथ तो बहुत बड़ा धोखा हो गया। एंड कॉमेडी हो जाता है तो आपका मूड ज़रूर ख़राब होगा। इन शॉर्ट बोले तो screenplay is not up to the mark, it's very poor and it turned into comedy film rather than horror. तो अब बात करते हैं हम यहाँ कास्ट के काम की। तो देखिए amrithaaiyer एंड यहाँ पे जो kavin है, ये दोनों मेन लीड कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। तो इन दोनों का काम उनके जगह में बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। एंड इन शॉर्ट बोलूँ तो एक्टर्स के काम अच्छे हैं और जो छोटे छोटे सपोर्टिंग एक्टर्स हैं उनके काम भी उनके अकॉर्डिंग ठीक ठाक है। तो अब बात करते हैं हम यहाँ पे डायरेक्शन की। तो यहाँ पे विनीत वरप्रसाद का जो डायरेक्शन है वो बहुत ज़्यादा पुअर है गाइज, लिटरली इनका बहुत ज़्यादा पुअर है। स्क्रीन प्ले एंड डायरेक्शन बहुत ही ज़्यादा पुअर है। एंड बहुत सारे सीन्स में आपको पता चलेगा जब देखोगे कि भाई ये कैसे पुअर है, क्योंकि एक सीन है मैं बताती हूँ आपको, जबकि एक मतलब क्या उसे कहते हैं, जब एक जो नॉर्मल खाली वाला शूज़ है वो अपने आप चलना शुरू हो जाता है और वो जो एक्टर है वो वो ना मतलब उस टाइम मतलब वो पूरा डरा हुआ है, लेकिन उसका डर उसका एक्सप्रेशन देख के पता चल रहा है कि वो डरा हुआ नहीं है, उसे कॉमेडी मतलब जब वो कोई भी हॉरर एलिमेंट होता है ना उसमें कॉमिक आ जाती है। एंड कहीं कहीं पे मुझे लगता है डायरेक्टर चाहते तो एक्टर से और भी अच्छा, मतलब मैंने बोला है कास्ट में काम अच्छा है, लेकिन अगर आप देखोगे ना कहीं कहीं पे वो एक्टिंग तो अच्छा करते हैं लेकिन वो कॉमेडी हो जाती है यार, आपको लगता है यार ये एक्टिंग कर रहा है, मतलब कुछ रॉ नहीं लगता, कुछ नेचुरल नहीं लगता आपको लगता है। एंड और एक बात है, पुअर भी बहुत ज़्यादा डायरेक्शन बहुत सारे जगहों में है गाइस, क्योंकि स्टार्टिंग जैसे दिखाया था मुझे लगा था भाई बहुत अच्छा जाने वाला है, मैं भी बहुत ज़्यादा अच्छा हो, क्योंकि बहुत सारा हॉरर फिल्म आए नहीं है, और ज़रूरी ये तो नहीं कि सब हॉरर फिल्म बेकार होते हैं। तो मैंने वही सोचा कि हॉरर फिल्म में तो अच्छा होगा, लेकिन जैसे जैसे बढ़ता गया एंड एंडिंग देखने के बाद आपको लगेगा क्या था यार ये, क्यों बनाए ऐसे टाइप की फिल्म। तो इन शॉर्ट बोलूँ तो डायरेक्शन भी बहुत ज़्यादा पुअर है, राइटिंग भी पुअर है। तो डायरेक्शन अगर इतना पुअर है तो राइटिंग इतना पुअर है। तो अब बात करते हैं हम यहाँ पे रेटिंग्स की। देखिए guys, I will rate it two stars out of five star. मेरे तरफ से it's a big no. If you are thinking that you will get some of horror elements and आपको जंप स्केयर्स देखने को मिलेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है भाई, कोई हॉरर एलिमेंट है नहीं। कोई टिपिकल वाला भूत अगर सफ़ेद साड़ी वाली सफ़ेद ऐसे चद्दर लपेटे हुए भी आ जाती, नहीं तो कोई सामने आके डरा देता भी तो मैं खुश हो जाती, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। मैं ऊपर से रात में देख रही थी, मुझे ज़्यादा डर लगना चाहिए था, वो भी नहीं हुआ। तो it's a like कॉमेडी फिल्म हो गया, अगर आपको कॉमेडी फिल्म देखना पसंद है, नहीं तो आपको हॉरर कॉमेडी अगर जॉनर अच्छा देख लगता है ना, जैसे कि हॉरर से ये कॉमेडी हो गई, ये हॉरर कॉमेडी नहीं है, लेकिन जैसा हॉरर दिखाए वो कॉमेडी लगता है। तो आपको अगर वैसी टाइप की फिल्में देखनी पसंद है ना तो आप इस फिल्म को देखो। बाकी चॉइस इज योर्स, मैं रेकमेंड नहीं करूंगी आपको ये देखने के लिए। सो, कैसी लगी आपको रिव्यू प्लीज़ comment सेक्शन में ज़रूर comment कीजिएगा। और हाँ गाइज, मेरे न्यू चैनल में न्यू वीडियो आ गया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, चेकआउट करना मत भूलिए। उस चैनल को भी ज़रूर ज़रूर सपोर्ट कीजिए एंड बताइए कि आपको और कौन से कौन से कंटेंट उसमें देखना है, उस चैनल में देखने हैं। तो मैं आपसे मिलूंगी और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।